हेलो फ्रेंड्स विलकम टू सरकारी रिजल्टेट डा दोस्तो आज मैं फिर लेकर आया हूँ नई जौब की जानकारी जो की पवन हंस लिमिटेट द्वारा निकाली गई है जो की एक मेनी रतन कमपनी है भारत सरकार की इसमें trainee technician की vacancy निकाली गई है इसके लिए candidate को mechanical में diploma पास होना चाहिए या फिर aeronautical में diploma होना चाहिए या फिर electronics, electrical या फिर electronics and communication या फिर instrumentation engineering में diploma पास होना चाहिए इसके लिएवाद जिन लोगोंने aircraft maintenance engineering का course किया है वो लोग apply कर सकते हैं और जिन लोगोंने aircraft maintenance engineering course B1.3 तथा B2 category में किया है वो लोग भी इसके लिए apply कर सकते हैं application form fill करने से पहले आपके पास one year post qualification experience होना चाहिए maintenance of transport aircraft या फिर helicopter vacancies की बात करें तो B1 के लिए 18 vacancy तथा B2 aeronics के लिए total 10 vacancy है age limit की बात करें तो maximum 25 साल है monthly आपको 16,500 रुपय दिये जाएंगे तो जो लोग form fill करना चाहते हैं मैंने link video के description में दे दिया comment में पिन कर दिया है आप इस link पर click करें application blank form तो आपके सामने ये form खुल करा जाएगा आप देख सकते हैं ये notepad में होगा आप इसको video form में convert कर लें उसके बाद आप इसको fill करके दिये गए address पर भेज दे यहाँ पर इसका address दिया गया जर्नल मैनेजर Pawan Hans Limited मुंबाई आपको यहाँ पर भेजना होगा तो link वीडियो के description में दिया गया है और application fees 118 रुपय होगी उसके लावा GST include करना होगा इसमें 118 रुपय application fees है लेकिन SCST और PWD category के candidate को application fees नहीं जमा करनी होगी लेकिन इससे पहले बता दें अनकेडमी दोरा UPSC Civil Service exams 2021-22 और 23 की तयारी करने वालों के लिए नए batch start किये गए है इन batches की बात करें तो one year batch start किया गया है UPSC Civil Service exams की तयारी के लिए जिसमें आपको सारा syllabus cover कराये जाएगा prelims और mens का सभी classes आपकी live अनकेडमी के top educators दोरा ली जाएंगी इसके लाव prelims और mens की test series कराये जाएगी ये batch आपके हिंदी में है इसके लावा English में है या फिर आप bilingual batch जाइन कर सकते हैं तो जो लोग UPSC Civil Service exam 2022 batch की तयारी कर रहे है अनकेडमी दोरा उनके लिए नय batch start हुए है तो जो लोग UPSC Civil Service exam 2022 की तयारी कर रहे है तो आपका exam जो है 5 June 2022 को होगा तो अनकेडमी दोरा 5 phase में इसके तयारी करवाई जा रही है पहले phase में जो है आपका prelims और mains की तयारी करवाई जाएगी सारा syllabus cover करवाई जाएगा जो की 7 महीने की तयारी होगी इसके बाद prelims का revision कराया जाएगा और practice करवाई जाएगी जो की 2 महीने करवाई जाएगी उसके बाद 5 June को आपका paper होगा और paper खतम होने के बाद 10 June से 10 September यानि की 3 महीने तक आपकी mains की तयारी और practice करवाई जाएगी और 16 September 2022 को UPSC का mains exam nation होगा इसके साल थी जो लोग UPSC civil service exam 2023 की तयारी कर रहे है उनके लिए 2 year batch start किया गया है इसमें भी आपकी सारी classes जो है लाइव होगी जिसमें आपको 17 November 2021 तक NCRT की तयारी करवाई जाएगी उसके बाद आपकी advanced level की तयारी करवाई जाएगी इसके बाद prelims और mains का slivers cover कराया जाएगा पूरा इसके बाद आपका 15 November 2022 से 31 December 2022 तो mains का special course करवाई जाएगा जिसमें model question paper और previous year questions होगे इसके अलावा 15 January 2023 से 15 April 2023 तक prelims का crash course होगा और 15 January 2023 से 10 माई 2023 तक आपका current affair round up और multiple choice question course cover कराया जाएगा और माई या जून 2023 में आपका paper होगा prelims का उसके बाद mains का crash course कराया जाएगा उसके बाद आपका UPSC mains 2023 का exam होगा तो जो लोग घर बैठे तयारी करना चाहते हैं वो लोग anacademy का plus subscription ले लें मैंने link वीडियो के description में दे दिया comment में पिन कर दिया है आप उस link पर click करें उसके साथ ही आपका जो current price है उस पे 10% extra discount के लिए आप SRADDA coupon code यूज करें SRADDA जिससे आपको maximum discount मिलेगा और इससे related कोई अन्य जानकारी चाहिए तो आप मुझसे comment section में पूछ सकते हैं